मक्कम मनोबल से शारीरिक अपाहिजता भी जीवन में बाधा नहीं आती। ऐसी एक बेजोड़ कहानी हम एक अपाहिज लड़की की आत्मकथा निबंध में देखेंगे। एक अपाहिज लड़की की आत्मकथा। मेरा नाम सुनैना है। मैं रायबरेली के एक छोटे से गाँव में रहती हूँ। मेरे पिताजी कॉलेज में प्राध्यापक है। मेरी माँ मेरी श्रेष्ठ गुरु है। मेरे परिवार में हम दोनों भाई बहन, माँ, पिताजी और दादी रहते हैं। एक दिन की बात है, मैं मेरे माता पिता के साथ स्कूटर पर घूमने गई थी। रास्ते पर बहुत ट्रैफिक था। अचानक से एक गाड़ी पुरजोश में आकर हमारे स्कूटर से टकरा गई। मैं गिरकर गाड़ी के नीचे आ गई। मुझे तत्काल अस्पताल भर्ती करवाया, लेकिन अस्पताल में मेरा दाहिना पैर और हाथ गंवा दिया। इसके स्थान पर प्लास्टिक का हाथ पैर लगाया हुआ है, लेकिन मैं अपाहिज हो गई। मेरे माता पिता को लगा था कि अब मैं उन पर बोझ बन जाऊँगी, लेकिन बचपन में मैंने दादी माँ से अनेक प्रेरक कथाएँ सुनी थी, जिसने मेरे मन को वज्र जैसा मजबूत बनाया था। मैंने तय कर लिया कि मैं अपने काम में स्वावलंबी रहूँगी। एक एनजीओ ने मुझे व्हीलचेयर की भेंट दी है। मैं घर में व्हीलचेयर पर बैठकर अपना काम करती हूँ। मैं व्हीलचेयर पर बैठकर शाला में जाती थी। मेरी कक्षा की एक लड़की मुझे शाला ले जाने में मदद करती थी। इसके अलावा शाला के शिक्षक एवं सहपाठी छात्र मुझे शाला के अध्ययन कार्य में मदद करते थे। मुझे चित्रकाम करना बहुत प्रिय है। मेरे चित्र के शिक्षक मुझे हर दिन भिन्न भिन्न चित्रकाम करने की प्रेरणा देते हैं। राष्ट्रीय चित्र स्पर्धा में मेरा एक चित्र प्रथम स्थान पर पसंद हुआ था और मुझे पुरस्कार भी मिला था। धीरे धीरे मैंने मूर्तियाँ बनाने की कला भी सीखी। पहले मैं गणेश उत्सव के लिए छोटी छोटी मिट्टी की मूर्तियाँ बनाती थी। अब मैं बड़ी मूर्तियाँ भी बनाती हूँ। मूर्ति बनाते समय मैं अपने काम में इतनी मग्न हो जाती हूँ कि मुझे समय का पता ही नहीं चलता। एक दिन की बात है, गणेश चतुर्थी का त्यौहार नज़दीक आ रहा था। मैं मेरे घर में मूर्तियाँ बनाने का कार्य कर रही थी। अचानक से खिड़की के पास मैंने चहल पहल सुनी। धीरे से देखा तो खिड़की के पीछे दो चोर खड़े थे। फिर मैं डर गई। अचानक मुझे दादी माँ की प्रेरक कहानियाँ याद आते ही मुझमें हिम्मत आ गई। सबसे पहले मैंने पुलिस को फ़ोन किया। बाद में मैंने पापा, पड़ोसियों को फ़ोन किया।
इतनी देर में चोर खिड़की तोड़कर मेरे खंड में आ गए थे। मैंने फेविकॉल की डोल रास्ते पर गिरा दी। जैसे ही चोरों का पैर उस पर पड़ा, सब चिपक गए। तब तक मैंने रंग उठाकर उनके चेहरे पर छिड़क दिया। तब तक मेरे पापा, पड़ोसी और पुलिस आ गई। पुलिस चोरों को बंदी बनाकर थाने ले गई। इस घटना के बाद मेरे माता पिता ने मुझे बहुत शाबाशी दी और कहा कि आज तेरी सूझबूझ से चोरी का भय टल गया। अब उन्हें विश्वास हो गया था कि मैं स्वावलंबी तो हूँ, पर मैं दूसरों के काम में भी आ सकती हूँ। उन्हें यह भी समझ आ गया था कि मैं शरीर से निर्भर ज़रूर हूँ, पर मन से सबल हूँ।